हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ विकास और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर आज हम बात करेंगे कि अगर आपके पास भी है कोई image फाइल यानि फोटो और आप उसको ms word में convert करना चाहते हो यानि बजलना चाहते हो कैसे करेंगे आये जानते हैं इसके लिए आपको कोई भी software कोई भी application download नहीं करना है यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने computer laptop में ms word को open करना है तो यहाँ पर तुपर की तरफ insert option दिखाई दे जाएगा तो insert option पे किलिक करना है पिच्चर option को दिखाई किलिक करना है और आपका जो dis topic ऐसना पर आजाएगा तो यहाँ पर आपका जो photo है कहा पर है देख लिजी जी तो आरा है desktop पर एक अ है तो यहां पर हमारा फॉटो आ चुका है हमें इस फॉटो को लेना चालते हैं तो तो हमने से कर लिया है और यहाँ पर एक फोटो आ चुका है अगर आप इसे दूसरा करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ आए नीचे क्लिक करें है तो यहाँ पर हम आ चुके हैं नीचे की तरफ हमारा कर्सर यहां पर है तो दूसरा भी इमीज आपको यसे सेंटो सेंप लेना है आप जितने मर्जी इमेज ले सकते हैं तो इंसर्ट पर किलिक करें पिछर पर किलिक करें और यहाँ पर दूसरा इमेज ले लिए तो यहाँ पर हम सेक्किम का ले लेते हैं इंसेट पर किलिक करते हैं तो दूसरा इमेज भी आ चुका है तो मैं दोनों इमेज ले लिए हैं तो आप दे सकते हैं अब यहाँ पर आपको सेव आप्शन पर किलिक करना है सेव करना इसको कंड्रोल एस करें हो गई है तो यहां पर हम देखते हैं मैं तो यह रही हमारी वह फाइल नीचे फाइल करें कि थी हम इस 95 करेंगे तो हमारी जो दौनों इमेज्ज जो हमने ऐड करी थी भू आ चुकी है ऐसे य पिसको यूज़ कर सकते हैं वीडियों पसंद यह साथ हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा